तो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस ऑल इन वन चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे five big updates for all central government employees, जो पाँच बड़े अपडेट हैं सभी central government employees, pensioners, ex serviceman, उन सब के लिए हम बात करेंगे। जो कि अभी लेटेस्ट हाल कुछ दिनों में जो है ये सारे अपडेट्स आए हैं, उन सब के बारे में हम बात करेंगे। चलिए दोस्तों, बात करते हैं इन इंपॉर्टेंट अपडेट्स की। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब का बटन दबा के चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों, एक एक करके हम बात करेंगे, डिफरेंट डिफरेंट न्यूज़ है इसमें पैरामिलिट्री फोर्सेस के लिए, pensioners के लिए, सेवन्थ पे कमीशन से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स हैं। तो जो दोस्तों पहले अपडेट है, हम बात करेंगे पैरामिलिट्री फोर्सेस का। पैरामिलिट्री फोर्सेस के लिए एक नया जो है एक, एक कमेटी बैठी थी जिन्होंने जो है पैरामिलिट्री फोर्सेस के जो लोग हैं उनकी actual condition to check what is their actual condition, तो उन्होंने जो है पूरा इसका चेक किया था, जिसमें C R P F, B S F, I T B P, इन सब के लोगों का जो है जो किस तरीके से जो है उनका जो है काम, काम करने का, रहने का, इन सब के बारे में एक रिपोर्ट आई है, जिसमें कहा गया है कि अभी जो है पैरामिलिट्री फोर्सेस जो है बारह से चौदह घंटे उनको काम करना पड़ता है, वीकेंड्स पे भी उनको काम करना पड़ता है। साथ ही साथ जिस जगह पे रखा जाता है, कई कई जगह बार ऐसी जगह होती है जहाँ पे जो है पानी भी उनको जो है ठीक से पीने का नहीं मिलता, और जो आवास बनाए जाते हैं वो बड़े असुरक्षित से होते हैं। तो अल्टीमेटली जो अभी कंडीशन ये है कि जब तक उनको आराम नहीं मिलेगा अल्टीमेटली वो ठीक से काम नहीं कर पाएंगे। तो एक पूरी की पूरी रिपोर्ट इसमें बताई गई है, जिसमें कि कुछ जगहों पे बताया गया है कि जो है काम का वर्कलोड बहुत ज़्यादा है, वर्कलोड ज़्यादा होने जैसा कि आप जानते हैं कि पूरी प्रोडक्टिविटी नहीं आ पाती, इवन छुट्टी के दिन भी उनको काम करना पड़ता है। दोस्तों ये एक पैरामिलिट्री फोर्सेस से रिलेटेड अपडेट। अगर हम बात करें दूसरी अपडेट है वो pensioners की। अभी जो है जो लेटेस्ट अपडेट यह है कि गवर्नमेंट का ऐसा कोई गवर्नमेंट ने क्लैरिफाई किया है कि pensioners की या central government employees की एज को अभी कोई भी बढ़ाने या घटाने की बात नहीं चल रही है। और उसके साथ साथ में जो है पेंशन की भी जो है पेंशन की भी जो टाइम है उसको भी कोई बढ़ाने या घटाने का अभी कोई प्रस्ताव नहीं है। जो इम्पोर्टेंट अपडेट ये है कि जो सीनियर सिटीज़न है जो कि 80 इयर्स या उससे अबव है, उनको जो पेंशन है वो 20 परसेंट से लेके 100 परसेंट तक प्रोवाइड की जा मतलब मिलेगी। तो ये जो है सीनियर सिटीजन्स के लिए जो अपडेट है, बट पेंशन को घट की जो टाइम है उसको घटाने या बढ़ाने के लिए कोई भी स्कीम नहीं है। अगर हम नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो वह है सेवन्थ पे कमीशन से रिलेटेड अपडेट, जिसमें कि जो बताया गया है, जो रिकमेंडेशन ये है कि seventh according to seventh pay commission जो सेवेंथ पे कमीशन के अकॉर्डिंग जो अभी प्रमोशन और सैलरी की जो बात चल रही है कि अब जो प्रमोशन और सैलरी इंक्रीमेंट टोटली जो है पब्लिक फीडबैक पे होंगे, क्योंकि जितने भी लोग पब्लिक के लिए डीलिंग करते हैं उनका ऑटोमेटिकली जो भी फीडबैक हो वो पब्लिक ही देगी। तो अगर किसी को भी सैलरी इंक्रीमेंट या प्रमोशन चाहिए तो 80 और 20 परसेंट का होगा, जिसमें कि चेक किया जाएगा कि पब्लिक फीडबैक क्या है, उनके काम से संतुष्ट हैं तब जाके उनको जो है प्रमोशन दिया जाएगा या सैलरी इंक्रीमेंट में भी जो है पब्लिक फीडबैक को ज़रूर चेक किया जाएगा। लेकिन अभी जो है अगर ग्राउंड रियलिटी की बात करें तो ऐसा कुछ इम्प्लीमेंट नहीं हुआ है। तो नॉर्मली जो प्रमोशन और फीडबैक जैसे पहले चल रहे थे वैसे ही मिलेंगे। तो दोस्तों ये थे कुछ इम्पोर्टेंट अपडेट। एक और अपडेट है वो जो ई सी एच एस कार्ड के लिए है कि अब ई सी एच एस कार्ड के जो भी जिन जिन लोगों का ई सी एच एस कार्ड बन जाएगा उनका जो नाम जो है पॉलीक्लिनिक में भी डिस्प्ले किया जाएगा, जिससे कि वो चेक कर सकें। अब थ्री स्टेजेस में जो है ई सी एच एस कार्ड मिलेगा। एक बार आपको जो एस एम एस आता ही है, दूसरा जो है जब एक बार आप कलेक्ट कर लेंगे जो मेन आपका स्टेशन हेडक्वार्टर्स है, उसके अलावा आपका जो है पॉलीक्लिनिक में भी कहा गया है कि नाम जो है डिस्प्ले करने का। तो दोस्तों ये था एक इंपॉर्टेंट अपडेट। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.